नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ दोस्तों आप सभी के लिए कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज हम सभी बात करेंगे अंकुरित चने को खाने के फ़ायदे। लेकिन सबसे पहले ये जानना ज़रूरी है दोस्तों कि चने को हम अंकुरित कैसे करें। इसके लिए आपको क्या करना होगा कि चना लें आप, उसे रात में भिगो दें, सुबह उसे निकालें, उसे भिगो दें। उसके बाद करना क्या है आपको कि उसे आप सबसे पहले किसी भी सूती वस्त्र में लपेट करके रख दें, उस पर पानी का छिड़काव कर दें। वो आपको अगले 24 आवर्स के अंदर अंकुरित मिलेंगे। इनको खाने के फ़ायदों के बारे में आज हम सभी बात करेंगे दोस्तों। जो लोग अपनी सेहत से प्यार करते हैं उनकी दिनचर्या में व्यायाम के अलावा सुबह सुबह ली जाने वाली वह अंकुरित अनाज है जिसे अगर नियमित रूप से लिया जाए तो आपको ढेरों सारे फ़ायदे होंगे दोस्तों। इन्हीं अंकुरित अनाज में से एक है चना। आइए इसके लाभों के बारे में हम सभी जानते हैं। नंबर वन, काले चने का प्रयोग किसी भी रूप में किया जा सकता है क्योंकि यह सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। यही नहीं, अंकुरित चने खाने पर आप इसके पोषक तत्वों का दुगना लाभ उठा सकते हैं दोस्तों। नंबर टू, फाइबर से भरपूर काले चने को यदि आप नियमित रूप से भिगो कर खाते हैं तो पेट या कब्ज से संबंधित सारी समस्याएं दूर हो जाती हैं। ध्यान रहे, इसका प्रयोग छिलकों के साथ ही करें, छिलके निकाल कर नहीं करना है इसका प्रयोग आपको। नंबर थर्ड, यदि आप सुस्त हैं या आपको बहुत ज़्यादा थकान होती है तो आप काले चने का सेवन कर सकते हैं। जिस तरह चने खाने से घोड़ा सरपट दौड़ने लगता है, उसी तरह यदि आप इसका नियमित सेवन करते हैं तो यह आपके पूरे दिन को ऊर्जावान बनाए रखेगा। नंबर फोर, शहरी भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में आज ब्लड शुगर या डायबिटीज आम हो चुकी है, इसीलिए जो लोग इस समस्या से पीड़ित हैं उन्हें काले चने खाना चाहिए। कारगर उपाय के रूप में काला चना रक्त में शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है और शरीर में ग्लूकोज की अतिरिक्त मात्रा को भी कम करने में मदद करता है। यदि आप इसे सुबह-सुबह खाली पेट खाते हैं तो यह और भी ज़्यादा फायदेमंद हो सकता है। नंबर फाइव, काले चने का नियमित सेवन शरीर में आयरन की कमी नहीं होने देती है और इसमें मौजूद फास्फोरस और आयरन नई रक्त कोशिकाओं को बनाने में सहायक होते हैं और हीमोग्लोबिन के स्तर को भी बढ़ाते हैं, जिससे एनीमिया जैसे बीमारी से बचा जा सकता है। यदि आप इसका सेवन गुड़ के साथ करते हैं तो यह और भी अच्छा है।
बार बार पेशाब आना या यूरिन संबंधी रोगों के लिए काला चना एक दवा के रूप में काम करता है। इसे न केवल अंकुरित कर बल्कि भून कर खाने से भी पेशाब संबंधित समस्याएँ दूर होती हैं दोस्तों। नंबर सेवन, आपने अधिकतर लोगों को रात को चीनी मिट्टी के बर्तन में भिगोए गए चनों को खाते हुए देखा होगा। इसके पीछे की वजह शारीरिक कमजोरी को दूर करना होता है। आप इसका प्रयोग दूध के साथ भी कर सकते हैं। इतना ही नहीं, यदि भींगे हुए चने के पानी में शहद मिलाकर पिया जाए तो पुरुषत्व में वृद्धि होती है दोस्तों। नंबर एट, मानसिक तनाव एवं उन्माद से गुजर रहे लोगों के लिए चना बेहद ही फायदेमंद है। यह रात को चने की दाल को भिगोकर सुबह पीसकर चीनी व पानी मिलाकर पीने से मानसिक तनाव संबंधित समस्याएँ दूर होती हैं दोस्तों। नंबर नाइन, भींगे हुए चने को दूध के साथ पीसकर इसमें शहद और हल्दी मिलाकर यदि आप नियमित रूप से चेहरे पर लगाते हैं तो चेहरा दिनों दिन और निखरेगा दोस्तों। नंबर टेन, पीलिया के रोगियों को अंकुरित चने का सेवन करना चाहिए, इससे बहुत ही लाभ मिलता है दोस्तों। नंबर इलेवन, यह हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है, इसके साथ ही यह कई रोगों को दूर करने में भी सहायक है। नंबर ट्वेल्व, अंकुरित अनाज की मदद से पेट में उपस्थित विषाक्त पदार्थों को बाहर निकाल सकते हैं आप। नींद खराब करके रात को बार-बार उठकर पेशाब करने के लिए जाना एक समस्या है जो कई लोगों के साथ है। इसके लिए आप अंकुरित चना खाइए, आपको जल्द ही फायदा मिलेगा दोस्तों। नंबर थर्टीन, सुबह सवेरे खाली पेट अंकुरित चना का सेवन करना काफ़ी लाभप्रद होता है। इससे शरीर तंदुरुस्त रहता है और बीमारियाँ नज़दीक भी नहीं आ पाती हैं दोस्तों। नंबर फोर्टीन, शरीर में प्रोटीन की मात्रा बढ़ाने के लिए अंकुरित चने को साबुत या पीसकर चीनी और पानी के साथ लीजिए, आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। साथ ही मांसपेशियाँ भी मजबूत होती हैं दोस्तों। नंबर फिफ्टीन, सुबह सुबह अंकुरित चने का सेवन करना बहुत ही फायदेमंद रहता है। अधिकतर लोग इसका सेवन सुबह उठने के साथ ही करते हैं। इससे न केवल शरीर को ऊर्जा मिलती है बल्कि बीमारियाँ भी दूर नहीं फट बल्कि बीमारियाँ भी नज़दीक नहीं फटकती हैं दोस्तों। अंकुरित चने की सलाद। आजकल देखा जा रहा है कि लोग अपने हेल्थ डाइट को पूरा करने के लिए अंकुरित चने या दाल की सलाद का सहारा ले रहे हैं। भूख लगने पर वह फास्ट फूड या जंक फूड की बजाय इसी तरह के सलादों का सहारा ले रहे हैं। ये सलाद न केवल पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं, बल्कि इनका स्वाद भी आपको इन्हें खाने के लिए ललचाता है। अंकुरित चने की सलाद एक रेसिपी भी है, जिसे आजकल लोग बड़े ही चाव से खाते हैं। इसीलिए यदि आप भी अपने सेहत को लेकर गंभीर हैं तो अंकुरित चने की सलाद को अपनी डाइट में शामिल करें और स्वस्थ रहें। तो ये था आप सभी के लिए आज का हमारा वीडियो दोस्तों। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।